नमस्कार राहूल जी मैंने सब नियम बता दिये हैं पत्रकारों को हमारे पास 45 मिनिट है राहूल जी को और बहुत से कारीक्रम है और मैं प्राथमिक्ता राजस्थान के मीडिया को दूँगा और अंत में 4-5 सवाल जो दिली से आये हुए हैं उनसे मैं करवाऊंगा पहले तो आज जैसा की आप जानते हैं भारत जोड़ यात्रा ने आज 100 दिन पूरे किये हैं और आज 8 प्रेस कांफरेंस है राहूल जी का पिछले 100 दिनों में पहले देनिक भासकर से सौरभ भट पहले राहूल जी कुछ बताएं आप सब का यहां बहुत बहुत स्वागत अब भारत जोड़ यात्रा के 100 दिन हो गए हैं कन्या कुमारी से अब हम राजिस्तान से निकल रहे हैं बहुत अच्छा एक्स्पीरिंस रहा है जब शुरू किया तो प्रेस के हमारे मित्रों ने कहा था कि देखो यह सौथ में सुक्सेस रहेगी मगर जब सौथ से निकलेंगे तो सुक्सेस नहीं होगी फिर महराष्टा में कहा कि हाँ महराष्टा में सुक्सेस हो गई मगर हिंदी बेल्ट में सुक्सेस नहीं होगी और फिर हिंदी बेल्ट में जब हम आए कहा अच्छा मध्यप्रदेश में सक्सेस हो गई बट अब राजिस्तान में फैक्शनलिजम है वहाँ पे सक्सेस नहीं होगी और आपने बहुत क्लिरली देखा कि राजिस्तान में बहुत लोग आए लाखों लोग आए हमारे संगाथन ने बहुत अच्छा एफेक्टिव काम किया और शायद सबसे अच्छा रिसेप्शन इस यातरा का राजिस्तान में हुआ यातरा के लक्ष तीन हैं सबसे जरूरी कि हम हिंदुस्तान को जोड़ना चाहते हैं जो नफरत हिंसा और डर की राजनेती बीजेपी कर रही है रसेस कर रहे हैं उसके खिलाफ हम खड़ा होना चाहते हैं ये मैसेज बहुत अच्छी तरह देश में गया है बहुत अच्छा रिसेप्शन हो है इस मैसेज का ये लोग सुनना चाहते हैं ये राजनेती करने का एक दूसरा तरीका है, कॉंग्रेस का तरीका है, गांधी जी का तरीका है, दूसरे दो मेसेजिजेज हैं, एक जो बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, उसके खिलाफ, और दूसरा जो महंगाई और जो इंकम इनक्वालिटी हो रही है, जो चुने हुए लोगों को बहुत सारा फाइदा मिल रहा है, और हमारे जो किसान है, मजदूर है, चोटे दुकान दार है, युवा है, उनका नुक्सान हो रहा है, तो ये हमारे तीन मुद्द हैं, अगर आप चाहते हैं, मैं अंग्रेजी में बोल लेता हूँ, या हिंदी में ठीक है, अब आपके जो सवाल होंगे आप पूछ सकते हैं जैनिक भासकर्स के सौरभ भट माइक दीजेगा जल्दी जल्दी संग्शित बे प्लीज नमस्कार से भारत जोड़ो यातरा राजस्तान में जब से आई है कॉंग्रेस सड़कों पर एक जूप दिख रही है कोई बयान बाजी भी कोई भाद भी सामने नहीं आ रहा लेकिन जब आप राजस्तान यहां से छोड़ कर जाएंगे तो क्या इस्तितियां यही रहेगी इसके लिए कोई मैकेजिन देखे जाएंगे या फिर कॉंग्रेस आल इस वाल के बयान सही काम चलाएगी मेरी राय है कि जो मैंने देखा है और यह सिर्फ राजस्तान की बात नहीं है यह बाकी स्टेट्स की भी बात है कि मेन इशू कॉंग्रेस पार्टी की कि हमारा जो आम कार्य करता है जो सड़क पे लड़ता है जो सड़क पे लड़ता है जो लोर लेवल का नेता है उसको हमें पार्टिसपेट करवाना है उसको हमें जगे देनी है और उसकी बात हमें सुननी है यह मेन इशू है जो यह बयान बाजी की बात होती है यह तो आप जानते हो प्रेस वाले आप थोड़ा मज़ा मतलब अपन clarity है, उसमें कोई confusion नहीं है और दूसरी बात दूसरी बात देखिए हमारी party dictatorship की party नहीं है जो fascist party नहीं है हमारी party में थोड़ी सी discussion हमें ठीक लगती है, कोई problem नहीं है हमारे अगर अलग-अलग विचार है तो कोई problem नहीं है और यह सिर्फ राजस्तान की बात नहीं हमारे हर state में ऐसा है, center में भी हमारा ऐसा ही चलता है तो हम इस चीज को tolerate करते हैं जादा नुकसान नहीं होना चाहिए तो अगर जादा नुकसान होता है तो हम action भी लेते हैं मगर generally यह congress party की विचारदारा है कि हमारे party के लोग अगर कुछ बोलना चाहें हम उनको डरा कर चुपने करते हैं और प्रेस वाले बोलना चाहें तो हम बिल्कुल नहीं डराते हैं उत आप जानते हैं रावल जी सबसे पहले तो सो दिन पूरे करने पर आपको पढ़ाई और मेरा सवाल इसी से जुड़ा हुआ है आप कन्याक गुमारी से चलें और राजस्तान तक आए इसमें छे स्टेट ऐसे हैं जिसमें Congress आपोजिशन में हैं और राजस्तान ऐसा अकेला स्टेट है जहापर Congress ruling स्टेट है तो इसमें आपको क्या अंतर देखने को मिला आप लोगों से मिले depending time Congress party का जो कारियो करता है Congress party का जो सपोर्टर है उसके कोई कमिनी है लाखों को रोड़ो लोग है और सिर्फ हमारी party के लोग नहीं मतलब आम नागरिक भी बहुत मतलब congress party से बहुत प्यार करते हैं तो यह तो देखने को मिला हर स्टेट में जो आप ने कहा जब हमने यातरा मैं भी सोचा था कि एक्चली जो केरला में हमारा संगठन है वो साइध बहुत मजबूत है मगर उसके बाद मैंने सोचा कि केरला बेस्ट होगा के बाद करना टका उससे बहतर चला गया और इंप्रूफ करता गया मतलब मध्यप्रदेश में जो हमें रिस्पॉंस मिला महराज़्टा में जो रिस्पॉंस मिला आप लोग दिखा नहीं रहे हो वो तो आपके मतलब आपको करना पड़ रहा है नहीं दिखा पार है वो अलग बात है बट भयंकर रिस्पॉंस है इमोशनल रिस्पॉंस है प्यार भरा सब जगे। चलते हुए लोग थोड़ी शिकायत करते हैं कि यहां पर बिजली बिजली नहीं आ रही है थोड़ी सी या फ्लोराइड आज आज लोगों ने मुझे कहा कि उनके गाउं में फ्लोराइड का पानी है तो ऐसी शिकायते तो आती है वो तो सब जगे आती है तो overall काफी अच्छा सब्सक्राइड है नव जोती से गुणेंदर शिकायत नहीं है नव जोती से गुणेंदर शर्मा सब्सक्राइड के पूरे हैं और सभी मंत्री सरकार रिपीट होने का दावा कर रहे हैं अभी जो हाल में घटना करम हुआ उसके बाद आपको क्या लगता है कि अब अगले एक साल में सरकार रिपीट के लिए क्या किया जाएगा और इसी में एक सवाल है जैराम रमेज जी न आपने सवाल का जवाब देंगे आपने सवाल कर दिया एक सवाल तो देखिए चुनाव का प्रेडिक्शन आप लोग करते हो आप लोग जानते हो बगर मैं आपसे ही कह सकता हूं कि यहां पर ओवर्वेल्मिंग रिस्पॉंस रहा है और हमारे जो कार्य करता है उनकी मतलब अगर अगर उनको हम ने सही जगे दे दी तो यहां पर भयंकर जीत होगी कि स्वीप होगा तो वही मेन इशू है राश्ट्र दूद से योगे शर्मा राहुल जी आपके रहे हैं रैस्पोंज अच्छा मिल रहा है निश्ची तोर पर सड़क पर बहुत सारे लोग आपको देखने सुनने आ रहे हैं लेकिन पार्टी के अंदर बहुत सारी ए निड़ने की स्थिति होती है असी दिन पहले आला कमान के निड़ने के खिलाब जाकर समाना अंतर विदायक दल की बैठक होती है उसमें प्रभारी के खिलाब बयान दिये जाते हैं आप तीन डेताओं को नोटिस देते हैं असी दिन बाद उससारर निर्णे नहीं होता उसी दिन विधायक स्थिपा देने गए थे उन इस दीपों में कोई निर्ण नियोटा आप मस मतलब यह थोड़ा-थोड़ा होता रहता है पार्टी में हमारी पार्टी में होता है कोई बड़ी प्रोब्लम नहीं है कोई कश कर डिशिटल सर्फ स गोवर्दं अगर आप अगर आप कॉंट्रोवर्सी चाहते हैं मुझसे पूछिए मैं कॉंट्रोवर्सी करा सकता हूं आपके लिए थोड़े आपके बिकेंगे अगबार लू प्रॉब्लम जी भाया मैं मैं कॉंग्रिस पार्टी का प्रेजिडंट नहीं हूं कॉंग्रिस पार्टी के प्रेजिडंट खारगे जी हैं आप यह सवाल उन से पूछे आपने सवाल पूचा मेने सवाल का जवाब मिल गिर से दोरा देता हूं खारगे जी से पूचिए ताइम सफ इंडिया जैपूर से जोई चन सब्सक्राइब कुछ ने लोग बोलता है ये कोई ने चलागे तो फारक नी बड़ता अबॉचिए लुचिए अजय ने चॅब जा बादेश कुछ ने लूचूर लुचिए ओम नें सब्सक्राइब को ने सब्सक्राइब को च्टे ने लूचिए ख़ू यह एमाचल परदेश य। कि युर्चि आः कॉर्टी इस हुशञा हुआ अिकार्टी आफॉट अजी फ्रॉट जाव टॉट लसकुछी आउन्टर का का PRईिया जडिप्ट छो की आउन्हाँ जिए उन्हाँ हुब यह ढूरे वेंप्टी इंपॉ इनुट ब्रेंट इस्पो hisseffective यह घू दॉ विल्फ़र इंश्डेश जिल्फ़िटब्ट कर दे हैं कि आविए और और जारी ।टे अचाने का वन विल्फटी आफ चांवेजि इस सूचीब और टारी कि अप्रश्टी निल्फिया चांवा इंश्ट सीप्टिट इंट इस में आव हूविंज्ट निल्फटे जाम इस पर the BJP and you have played a part in putting this across. Let me be very clear, the Congress Party is an ideological party, it is the party that is ideologically opposed to the BJP, it is the party that is fighting the BJP on the ground, it does not compromise with the BJP, it has its principles and of course if certain people want to leave the Congress Party, they don't have the courage to face the BJP, they are, they have been corrupt and the BJP can apply pressure on them, they are welcome to leave, we don't want them, the more the merrier, what we need is people who are fighting the BJP, who believe in the Congress ideology and who are standing firm against the fascism that is taking place in this country, that's what we need, so this idea that Congress Party is dying, this Congress Party is finished, I mean lot of people have this fantasy, right, it's not true, it won't come true, mark my words, the BJP is going to be taken down by the Congress Party, okay, thank you. , जी राजस्थान से शाशी मोहन बोलें देखिए ये जो अभी जो बुला देखिए एक बीजेपी आरेसेस ये इनका काम डीफेमेशन है ये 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 ही इनकी सबसे बड़ी स्ट्राटिजी है ये ही इनकी सबसे बड़ी स्किल है मुझे डीफेम किया और हर रोज ये कॉंग्रेस पार्टी को डीफेम करते हैं और मैं आप को सज बताओं तो इसमें प्रेस का भी रोल है और मैं आपको गल्ती नहीं देता हूं आप आपके मालेक हैं आप पर दबाव डालते हैं वो ठीक है मगर ये कहना कि कॉंग्रेस पार्टी बिखर गई कॉंग्रेस पार्टी खतम हो गई ये बिल्कुल गल्त है कॉंग्रेस पार्टी एक विचारधारा है देश में बहुत जीवित है लाखों को रोडों लोगों के दिल के अंदर है और यही पार्टी है जो बीजेपी के खिला तो भी आपको उनसे पूछना पड़ेगा वो तो वो बताएंगे मैं कैसे बताओ मेरा परसनल नजरिया नहीं लाइफ का एक्सपीरियंस होता है वो भी एक्सपीरियंस था है ये भी एक्सपीरियंस है तो एक सफर है उससे भी सीखने को मिला इससे भी सीखने को मिला मगर यातरा से मुझे परसनली तो काफी फाइदा हुआ है यातरा भी खतम नहीं हुई है मगर बहुत सीखने को मिला है जो सडक पे दिखता है और चलने से जो दिखता है वो बिलकुल अलग होता है मतलब थोड़ी थकान होती है थोड़ा दर्द होता है तो तब सुनने में सच्चाई अच्छी सुनाई देती है फर्स्ट इंडिया से युगे शर्मा क्योंकि जब सड़क पे चला जाता है तो जैसे आप हम लाखों लोगों से मिल रहे हैं और one to one बात होती है और जब हम सड़क पे चलकर बात करते हैं तो जैसे हम किसान से मिलते हैं तो वो इस बात को समझ लेता है एकदम समझ लेता है कि ये जो वियक्ती आया है ये दर्द सह के आया है ये फालतु में नहीं आया है ये चल के आया है एक प्रकार से बोज उठा के आया है तो वो दूसरे तरीके से बोलता है और वो दिल से बोलता है वो दिमाग से नहीं बोलता है तो जब हिंदुस्तान की जनता दिल से बोलती है तो बिल्कुल अलग चीज़ समझ आती है एक बात ये है दूसरी बात है कि मुझे लगता है और इसमें मैं शायद गल्थ हूँ मगर मुझे लगता है कि हमारी राजनेती में जो पहले हमारी राजनेती हुआ करती थी खासतोर से सतर असी साल पहले महत्मा गांदी जी के समय की राजनेती इंडिपेंडन्स की राजनेती उसमें राजनेता जनता के बीच में होता था एक प्रकार से जनता के अंदर होता था दूरी नहीं थी और आज राजनेताओं के बीच में और मैं सिर्फ सीनियर लेवल राजनेताओं की बात नहीं कर रहा हूंनियर लेवल राजनेताओं के बीच में और जंता के बीच में एक दूरी से प exceptionally हो गई है कि थोड़ा सा उसको अहंकार कह सकते हैं अहंकार पैदा हो गया है कि शायद उस टाइम देश गरीब था अजादी से अजादी मिली थी तो नेताओं की अप्रोच थोड़ी अलग थी आज कल मुझे लगता है कि दूरी वन गई है और मुझे मैंने सोचा कि यह जो और शायद मुझे में भी थी थोड़ी सी दूरी मैंने सोचा इस दूरी को खतम करना है यह दूरी फिजिकल दूरी नहीं है यह दर्द की दूरी है तो अगर हम दर्द नहीं सहेंगे हम पास नहीं जा सकते समझ नहीं सकते तो यात्रा का यह भी लक्ष था सिर्फ मैं नहीं अब कॉंग्रिस पार्टी के बहुत लोग चले हैं, जनता के बीच गए हैं, और जनता का बहुत प्यार मिला है, आपको मैं समझा नहीं सकता, क्या इसका मतलब है, ऐसे बोलने में बात नहीं समझाती, और जो हिंदुस्तान का जो ज्यान है, जो आम नागरिक में है, जिसके बारे में आप लोग लिखते नहीं हो, मीडिया में दिखाई नहीं देता, आप लोग अश्वरिया राय जी, विराट कोली जी, अमिताब बच्चन जी के बारे में लिखते हो, मगर जो आम नागरिक है, जो अपना खून पसीना दे रहा है, उसका जो गियान है, उसका कोई मुकाबला ही नहीं है, उसका जो प्यार है, उसका कोई मुकाबला नहीं है, तो यह सीखने को मिला है. नियूस 18 राजस्त्राण से स्च चर्मा लेकिन बाकी जंगोंप का राज है। लेकिन कॉंग्रेस की कोक से जन्में कई दल वहां पर छेत्री दलों के रूप में खड़े हो गए जिन्होंने को लगातार नुक्सान पहुंचाने का काम किया जगन धिक देख लें और दूसरे कि अमेरी जी ने का भी ता एक सवाल की जगा सीदा सवाल जो सब पार्टियों और जो निकलें क्या उनको समाहित करने कि हर पार्टी हर पार्टी का एवलूशन होता है ट्रांजिशन होता है जो Congress Party 10 साल पहले थी जो हिंदुस्तान के हाला 10 साल पहले थे 20 साल पहले थे 30 साल पहले थे 40 साल पहले थे वो बदलते जाते हैं Party को Adapt करना पड़ता है अभी आप Congress Party को Adapt करते हुए देख रहे हो कम्या रही है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि Congress Party ने कभी गलती नहीं की गलती की है बहुत गलतीयां की है मगर देश के जो हालात हैं उसके लिए आप Congress Party Adapt कर रही है और जो Congress Party की जड़ है जो उसका DNA है अब Congress Party उसके ओर जा रही है और मैं आपको एक बात कह सकता हूँ जिस दिन Congress Party ने अपनी जड़ पकड़ ली जिस दिन जो Congress है वो Congress संगठन बन गया उस दिन यहां पर कोई नहीं हरा सकता तो यह यह communication है जनता के साथ एक communication है जनता को समझने का का प्रयास है और अपने आपको बदलने का प्रयास है ठीके तो यह आप transition देख रहे है इसमें थोड़ा time लगेगा मगर यह विचारधारा जो है Congress Party की यह गस-पंदरा साल पुरानी नहीं है यह सो साल पुरानी भी नहीं है यह जो लड़ाई चल रही है यह हजारों साल पुरानी लड़ाई है हजारों साल पुरानी तो यह विचारधारा की लड़ाई पहले थी आज है कल भी रहेगी Congress Party को precisely यह समझना है कि Congress Party है क्या और वो एक सफर है और हमारे जो हो रहा है मैं आपको बता हूँ यह जो BJP आई है जो RSS आई है सारे institutions को capture कर लिया है कर लिया है नोने यह Congress Party के transition के बदलाव के लिए transition के लिए नई एक जो Congress Party का रूप है उसके लिए बहुत अच्छा है खराब नहीं है और जो हमारे serious नेता है जो Congress ही है उनको यह मालूम है और वो दिख जाते है वो डरते नहीं है वो दिख जाते है News 18 राजस्तान से सचिन शर्मा माइक दीजेगा जल्दी यार माइक कूपर मेरा सवाल यह है आपसे कि OPS राजस्तान ने लागू किया हिमाचल में भी OPS की वज़े से ही संभवत्याप लोग सब्ता में आए कल आप रगूराजन सर से मिले हैं उन साब की बाद्ची यह यह आपने बहुत बड़ी स्टेट्मन की की हिमाचल में आप OPS के कारण आए यह मतलब scientific analysis किसी ने नहीं किया है उसका एक बड़ा रोल रहा होगा जैलोस साब भी कई बार गए उन्होंने OPS की बात देई लेकिन कई अर्थ शास्त्री उसकी विरोज में उसके खिलाफ है कल आपकी रगूराम राजन साब से लंबी बात हुई से इसके बार में राय नहीं हुई आप क्या सोझने थIE कि पैयार से भी है ने उनसे बात नहीं हुई मगर हमारी जर जैनरल अप्रोच होती है जो हमारे कि स्टेट लीदरशिप नॉर्मली जो स्टेट लीदरशिप करना चाहती है थोड़ी सी flexibility हम उनको देते हैं तो हम यह नहीं कहते हैं कि हर state को यह करना है हम center से advice दे सकते हैं advice देते हैं कि हमें लगता है कि यह ठीक है या यह ठीक नहीं है बट generally हम states पे छोड़ देते हैं क्योंकि अलग-अलग states को अलग-अलग तरीके से अपना अपनी सरकार चलानी पड़ते हैं इंडिया न्यूज राजस्थान से दिनेश डंगी आपकी यात्रा सियासी नहीं है मकसर तीन आपने बता रखें लेकिन आप दिल से बोलते हैं दिलगाई स्वाल करते हैं तो पब्लिक पूछ रहे हैं इसको वोट नहीं चीए राजनिती यह नहीं कर रहा है क्या फाइदा मिलेगा अल्टी मेटम जो मुद्धिया आठ साल से दोजार साउदा से नहीं मीडिया नहीं मौदी सरकार सीडियस ले लिए पब्लिक रिजल्ट दे चुकी है लोग सबार राजे सबा में तो वो कह रहे हैं यह व्यक्ति इसलिए घूम रहा है क्योंकि इस देश में बीजेपी ने डर और नफरत फैला दिया है और यह व्यक्ति इसलिए घूम रहा है क्योंकि वो डर और नफरत को मिटाना चाता है और यह व्यक्ति यह पहला व्यक्ति नहीं है जो ऐसे घूम रहा है ऐसे बहुत सारे व्यक्ति घूमे है और यह हिंदुस्तान का इ हिस्ट्री है हमारी यह इतिहास है और मैं पहला नहीं हूँ और अंतिम नहीं होंगा और यह मेरी यात्रा नहीं है यह हिंदुस्तान के लोगों की यात्रा है यह कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा के लिए यात्रा है और यह हिंदुस्तान को जोडने की यात्रा है राजस एक और चीज जोड़ना चाहता हूं, देखिए हिंदुस्तान में एक फैशन बन गया है, और ये प्रेस वालों ने भी थोड़ा पहलाया है, बीजे पी आरे से इस तो पहलाती है, कि देश के लोग एक दूसरे से नफरत करते हैं, मगर जो मुझे दिखा, और मैं अब तक्रीवन दाई हजार कितने चले हैं जराम जी, अठाइस सो किलोमेटर चला हूं, तो थोड़ा तो मैंने देखा होगा, मुझे दिखा है कि इस देश में करोणों लोगों के दिल में एक दूसरे के लिए प्यार है, महबत करते हैं एक दूसरे के लिए लड़ जाएंगे, मर जाएंगे, और मुझे बहुत खुशी हुई, क्योंकि मैंने भी सोचा था कि देश को हो क्या गया है, ऐसे देश में इतनी नफरत कैसे हो सकती है, और सच बताओं तो मुझे बहुत अच्छी चीज देखने को मिले, कि नफरत उपर से पहलाई जा रही है, उसमें आप लोग भी काम कर रहे हो, करना पड़ रहा है, मगर नीचे से आप देखें, प्यार है, भाईचारा है, इज़त है, रिस्पेक्ट है, और यही इस देश की संस्कृती है, यही इस देश की हिस्ट्री है, इसको बदला नहीं जा सकता है. आहुल जी, आपने डाई दिन अज्जाए किलोमेटर की यात्रा की, लगाता है चल रहे हैं, इस पूरी यात्रा में, गाजमित्री गूप से, इस सामजी गूप से, क्या आपने बदलाव, क्या दो तीन एहम चीजे महसूस की, जो आने वाले समय में चुनोती ही बन सकती हो, क्यों के स्पार्ट ये उसका मुकाबला भी कर सकती है, इस तरी कि आप दो चीजें, दो तीन चीजें एहम व्रूप से महसूस की आपने, इस देश में आर्थिक अन्याय हो रहा है, और देश के लोगों को ये दिख रहा है, देश के लोग देख सकते हैं कि, चुनोती लोगों के पास सब कुछ है, सपने हैं, अर्बो रुपे हैं, सब कुछ है, और करोणों लोगों के पास कुछ नहीं है, सब को दिख रहा है, करोणों लोग हर रोज उठते हैं, कोई ना कोई सपना देखते हैं, और फिर उनका सपना तूड जाता है, युवा, कोई एंजिनियर बनने की कोशिश करता है, कोई डॉक्टर बनने की कोशिश करता है, दिल में उनको सच्चा ही मालूम है, कि कुछ मिलेगा नहीं, जानते हैं, जैसे बहुत सारे युवा मुझसे कहते हैं, मैं पूछता हूँ, क्या कर रहे हो, आएस में जाना चाहते हैं, फिर मैं सवाल पूछता हूँ, बेटा हिंदुस्तान में कितने लोग हैं, कि एक सो चालिस करोर, बेटा हिंदुस्तान में साल में आएस कितने लोगों को मिलती हैं, एक सो पचास, क्या तुम्हें सच मुच में लगता है, कि तुम आएस में जा सकते हो, चुप हो जाते हैं, तो इस देश में जो अन्याय हो रहा है, जिसके ये रक्षा आप भी कर रहे हो, जिसको आप भी छुपा रहे हो, आप नहीं छुपाना जाते हो, मंगर छुपा रहे हो, वो देश के जनता को दिख रहा है, और यह यही कॉंग्रेस पार्टी का काम है कि जो देश कि देश को जो विजन होना चाहिए आगे का पीछे का नहीं बीजेपी कहती है देखो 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 2000 साल पहले क्या हुआ वो विजन नहीं होता है जैसे मैंने किसी से पहले का गाड़ी को आप रियर्व्यू मिरर में देखके नहीं चला सकते हैं अक्सिडंट होगा वह हिंदुस्तान को हुआ रहा है कॉट्रिस पार्टी आगे देखती अ को बूलते नए इसड्री को बूलते नहीं जो मगर अगे देखते हैं हम देश को vision देनी की कोशिश करते हैं हम देश की आवाज सुनते हैं तो हमारे लिए बहुत बड़ी opportunity है और ये काम सिर्फ Congress Party कर सकती है और कोई बीजेपी नहीं कर सकती है तो हमारे लिए बहुत बड़ी opportunity है दुख होता है ये देख कर दुख होता है कि सौ लोगों के पास इतना धन है जितना पचास करोड हिंदुस्तानियों के पास है एक तरफ सौ लोग दूसरी तरफ हिंदुस्तान की आधियाबादी उतना ही धन इनके पास उतना ही धन इनके पास पूरा हिंदुस्तान जानता है क्या हो रहा है कि मैं हैरान हो जाता हूं कि लोग चुप रहते हैं कि दिल बढ़ा है उनका कि मगर ऐसे देश नहीं चलाया जा सकता है तो यह समझने को मिला मुझे रहूल जी हमारे पास पांचात मिनते ही हैं, ने स्वारे जल्दी लूंगा में देली सिफ मेडिया से, आसे मुझेव कमाल पीटी आईसे 2024 is not very far, there are a lot of regional parties that have been talking about bringing the opposition together when will the congress take the lead in bringing the opposition together and in that context how will you reconcile your differences with parties like TMC and ARP झाहते जैते तो हम घाहते जिवक्ष़ाश्oga प्रजूवार्श था क्यू प्रजिए हो इलक धि मैंका, ऑिक्या होते जड़े विरीजरश प्रप्रऴी च्छेमेंगे पाफे तु. तेक्ट गुच्छ प्रेंट पूजिए था जुट जूट्व जुट जुटार्ट जुट्ट आंगार्ट जुट्टूर्टीन चूट्रिक फूट रिस अप्रशी कुष्छ मांट आप जुट पर जुट आप लूट्रेंगरश नुट्टीन हैं अब लेड तेंट and I said to him I said to him that I bet you that the press will not ask me a question on China I said I have a doubt that the press will ask all the questions today back, back, back Satin Pilot, Ashok Elot we will ask all the questions but in China there will not be one question who will ask me who have 2,000 km2 from Hindustan who have 20 people who have killed our people who have killed our people in Arunachal Pradesh I said to him that the press I don't have a question about them it was true it was true Vijay Lakshmi from Indian News Vijay Lakshmi Mike DJ Vijay Lakshmi Ji brother Desh watching this I don't think I don't see Rahul Ji Vijay Lakshmi I want to ask China I want to ask now I want to ask I want to ask China I want to ask China I want to ask I want to ask you to ask how are you going to ask China I want to ask whoever I want to ask you to ask how are you वो बिल्कुल clear है और सरकार उसको छुपाने की कोशिश कर रही है, सरकार उसको ignore कर रही है, मगर उस threat को ना छुपाए जा सकेगा और ना ignore किया जा सकेगा, उन्होंने, उनका पूरा preparation चल रहा है, उनका लदाग की साइड और अरुनाचल की साइड पूरा offensive preparation चल रहा है, हिंदुस्तान की सरकार सोई हुई है, इस बात को हिंदुस्तान की सरकार सुनना नहीं चाहती है, मगर उनका preparation चल रहा है, और preparation यूद का है, preparation कोई incursion का नहीं है, preparation यूद का है, अगर कोई भी इन बातों को समझता है, अगर आप उनका weapons का pattern देख लें, वो क्या कर रहे हैं वहाँ पे, वो यूद की तियारी कर रहे हैं, और हमारी सरकार इस बात को छुपाती है, और इस बात को शायद accept नहीं कर पा रही है, हो क्यों रहा है, क्यूंकि हिंदुस्तान की सरकार, event based काम करती है, हिंदुस्तान की सरकार strategically काम नहीं करती है, event based काम करती है वो सोचते हैं कि बहिए यहां पर एक event करो यहां पर एक और event करो जब आप international relations international relations की बात होती है Gregory की बात होती है वहाँ पर event काम नहीं करता है वहाँ पर शक्ती काम करती है तो मैंने 3-4 बार बोला है कि सावधान रहना चाहिए जो हो रहा है उसको समझना चाहिए उनके ब्यानबाजी आती रहती है मैं देखता हूँ External Affairs Minister बोलते रहते हैं कहना नहीं चाहिए मगर शायद उनको थोड़ी अपनी समझ गहरी करनी चाहिए आखरी सवाल राज़ीप सर्देसा इंडिया ठोड़े से Mr. Gandhi It's good to have leaders who take questions from the press and we were going to ask a question on China as well No you were not No we had it, Moshmi and I had discussed it No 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 of course After I said it of course now suddenly the questions will come Anyway we don't need to get into it Sir you started your press conference by saying that you believe the Yatra has been a success as it's gone from Kanyakumari into North India Can you define for us what Rahul Gandhi believes is the success of a Yatra because only last week you lost an election in Gujarat badly you won an election in Himachal Is electoral success one of the criteria for you when you say success of the Yatra and what next for you after this Yatra Rahul Gandhiji are you building towards 2024 is that also part of this Yatra's journey Sir Look there is a particular vision of this country that the RSS and the BJP propose there is a particular path that they believe this country should take it's a violent path it's a hate filled path it's a path that is designed to create two Indias one is in India where there are five or six ten billionaires and the other India where everybody else will live in poverty in desperation that's their vision it's also a hate filled vision it's an angry vision of India and it is a view it is a view held by quite a few people that this is what India should look like that one language should dominate one state should dominate one idea should dominate one culture should dominate right one religion should dominate and there's another view and that view is that this country should talk to itself it should have a conversation with itself it should be affectionate to itself it should understand the pain that this country is going through it should not be arrogant it should be humble it should reach out to other people it should embrace other people this is another vision this is what the Bharat Jodo Yatra has been very successful at showing that there is another alternative nobody in the Yatra is beating each other up nobody is abusing each other someone falls down everybody lifts them up nobody asks what caste are you which state you come from how dare you come here nobody is asking these questions right and that the Yatra has been full of love and affection anybody comes they are treated with respect doesn't matter who they are lot of people come to me when I am talking to them I don't agree with them they will say something to me I tell them I don't agree with you but there is the space for the disagreement so where the Yatra has been extremely successful is that it is shown that there is another way of doing things it is shown that you can actually respect people you can actually embrace people you don't have to be nasty and cruel okay so there it has been a tremendous success what next for me I have said that the Yatra ends in Srinagar I think it will end by the end of January and I have said that look it is my endeavor to focus on this Yatra until the flag is hoisted in Srinagar this is a it is a public journey it is a journey of many many Yatris millions of people but for me also it is a private experience it is it is getting to understand a lot about the people that I love about myself and so it has been a big experience for me it has been a very good learning experience for me personally and you can ask that question to most of the Yatris they will tell you the same thing one of the reasons the BJP wins elections I mean there are multiple reasons right there is that they have huge amounts of money they use the institutions of the country they pressurize and threaten people those things those tools are not available to us we don't want to use them we will never take over the institutions of this country because we are the ones who built them and we know that they belong to the people of this country we will never touch them so we can't do that we don't have access to that money we never will right because we don't we don't offer the conveniences that the BJP offers we say inconvenient things about farmers and laborers and small businesses and youngsters and we do all that so we can't we won't we'll never get that money but one of the other reasons that BJP wins elections is because they're very clear on who they are they're hateful I don't agree with them they divide India I don't agree with them but they have complete clarity on who they are it's easy to have clarity on who they are because for them it's just do you hate so and so yes you do okay that's who you are for us it's much more complicated but the day the Congress Party understands in depth who it is and what it stands for it will win every election that it faces okay there is also the matter of fighting elections operationally which we are getting better at Himachal Pradesh election we face the full money of the BJP the full organizational capability of the BJP we beat them and frankly if in Gujarat the AAP hadn't been put up as a proxy and hadn't been used to target the Congress Party we would probably have beaten the BJP there as well so we are learning but we are different than the large number of opposition parties we work with them we appreciate them we believe they are important but we are different and the way we are different is we represent a national ideology we represent a vision for the country none of the regional parties can represent a vision for the country they can represent a vision for a community or a vision for a state but they cannot represent a vision for the country right and what we are competing with is a vision that the BJP is proposing for the country so the space of the Congress Party will always be there the people who believe in the Congress Party will always be there let me finish the people who believe in the Congress Party will always be there it's a question of getting them excited getting them motivated and getting them to believe in what they stand for which the Yatra has been very very good at doing no Rajdeep no Rajdeep no supplementary please no supplementary Rajdeep no supplementary please okay you are not thinking of 2024 Shukriya Rahul Ji Shukriya Rahul Ji Rahul Ji Shukriya okay okay sir you are not thinking of 2024 no supplementary please please respect the rules that have been set no let me I have informed you the rules see the point is see I understand no supplementary that are bar bar pushed then I just answer that bar bar pushed up chip reye I'll answer that chip reye up I'll answer the ok okay friends friends everybody friends okay one second now I just want to I just want to say one thing to Rajdeep see the point is that these questions these questions are meant to distract right, they are meant to take the press conference to a different place I have got enough experience now I am not going to fall for it right, and I am not going to actually indulge in helping you take the press conference to a place where I don't want it to go thank you thank you, Rahul ji you can take a photo with them thank you you